हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with rajasahab में। और आज जो हम प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं वो साइंस का है, तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, विज्ञान की कक्षा में निम्नलिखित गतिविधियों में से किसका सबसे कम शैक्षिक मूल्य है, हमें ये बताना है। आपके ऑप्शन है वैज्ञानिक सिद्धांत की चर्चा करना, बी है डिजाइन बनाना, नेक्स्ट है मॉडल का निर्माण करना और ऑप्शन डी है सरल प्रयोगों के बारे में पढ़ना। तो हमको इसमें वो बताना है जिसका शैक्षिक मूल्य सबसे कम है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी डिजाइन बनाना। जबकि अदर जो ऑप्शंस दिख रहे हैं आपको, जैसे कि वैज्ञानिक सिद्धांत की चर्चा करना, मॉडल का निर्माण करना, सरल प्रयोगों के बारे में पढ़ना, ये सब जो है ये कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्रकाश संश्लेषण के संदर्भ में सत्य है, हमें ये बताना है। आपके ऑप्शंस हैं, इस प्रक्रिया में सौर ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है। ऑप्शन बी है प्रकाश संश्लेषण में कार्बन डाइऑक्साइड तथा हाइड्रोजन सॉरी जल हाइड्रोजन ऑक्साइड मतलब जल का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन सी है प्रकाश संश्लेषण में कार, कार्बन डाइऑक्साइड मुक्त होती है तथा ऑक्सीजन उपभुक्त होती है। ऑप्शन डी है प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन मुक्त होती है तथा कार्बन डाइऑक्साइड उपभुक्त होती है। तो ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं उसमें आपको ये बताना है कि ऑप्शन ए जो है सी एंड डी वो राइट है, option B A and D option right है, option C A and B जो दिया है वो राइट है, या ऑप्शन डी बी व सी जो है वो राइट है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जो कि है ए और बी जो आपका है ये इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्योंकि सजीव कोशिकाओं के द्वारा प्रकाशीय ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित परिवर्तित करने की जो क्रिया होती है उसको ही हम प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। अर्थात इस प्रक्रिया में सौर ऊर्जा जो होती है वो रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है। इस प्रक्रिया में हरे पौधे जो होते हैं वो प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और भूमि से जल लेकर जटिल कार्बनिक यौगिक जैसे कि जिसको हम कार्बोहाइड्रेट कहते हैं उसका निर्माण करते हैं तथा ऑक्सीजन गैस जो है वो बाहर निकालते हैं। इसमें अगर इसके मुख्य अवयव की बात करें तो जैसे जल है, कार्बन डाइऑक्साइड है, सूर्य का प्रकाश है, क्लोरोफिल, ये सब जो है प्रकाश संश्लेषण के मुख्य अवयव में आते हैं। तो आपका जो ऑप्शन सी इसमें दिख रहा है ए और बी राइट आंसर हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी एक मिश्रित योग्यता वाली कक्षा जिसमें विद्यार्थी संज्ञानात्मक विकास के विभिन्न चरणों में है उसके लिए सर्वाधिक उपयुक्त होगी? आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए प्रतिभाशाली विद्यार्थियों के लिए व्यष्टि अनुदेश अलग से शिक्षण की योजना करना, ऑप्शन बी है विद्यार्थियों के बुद्धि लब्धांकों का औसत निकालकर उसके अनुसार शिक्षण की योजना, ऑप्शन सी है मूर्त वस्तुओं को शामिल करके हाथ से की जाने वाली गतिविधियों के द्वारा अमूर्त संकल्पनाओं का सरलीकरण। और ऑप्शन डी है प्याजे द्वारा बताए गए संज्ञानात्मक विकास के चार चरणों के अनुसार कक्षा का चार समूहों समूहों में पुनः वर्गीकरण करना। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। एक मिश्रित योग्यता वाली कक्षा जिसमें विद्यार्थी का हमको संज्ञानात्मक विकास के विभिन्न चरण में है, उसके लिए किसी भी मूर्त वस्तु को शामिल करके हाथ से की जाने वाली गतिविधियों के द्वारा अमूर्त संकल्पनाओं का सरलीकरण जो है वो सबसे सर्वाधिक उपयुक्त होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अधिगम की जटिलता के प्रतिक्रिया के रूप में निम्नलिखित में से कौन सी विधि के उपयोग की सलाह विज्ञान शिक्षकों को दी जानी चाहिए? आपके ऑप्शन है गूढ़ प्रक्रियाओं को समझने हेतु हस्त प्रचलित सामग्री का प्रयोग करना, शिक्षण स्तर को अलग अलग विद्यार्थियों के स्तर से थोड़ा अधिक परंतु कक्षा के स्तर की सीमा के भीतर रखना, जटिल संकल्पनाओं को आरंभ करते समय विद्यार्थियों के चिंतन को प्रोत्साहित करने के लिए केवल मुक्त उत्तर वाले प्रश्नों को पूछना। नेक्स्ट है विद्यार्थियों के पूर्ववर्ती ज्ञान का पता लगाने हेतु पूर्व परीक्षण लेना। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, विद्यार्थियों के पूर्ववर्ती ज्ञान का पता लगाने हेतु पूर्व परीक्षण लेना। इसमें क्योंकि आपसे ये पूछा है कि कौन सी विधि जो है उपयोग की सलाह विज्ञान शिक्षकों को नहीं दी जानी चाहिए, तो आपका ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वनों के संरक्षण के लिए एक सफल कार्यनीति की कार्यनीति आवश्यक है। इस कार्यनीति में क्या शामिल होना चाहिए हमें ये बताना है। ऑप्शन ए है उपभोक्ताओं का बचाव, उच्चतम पोषी स्तर के जंतुओं अर्थात शीर्ष के महा मांसाहारियों का बचाव क्योंकि वे शाकाहारियों पर सीधे निर्भर होते हैं। नेक्स्ट है वनों के सभी भौतिक एवं जैविक संघटकों के संरक्षण के लिए व्यापक कार्यक्रम। और ऑप्शन डी है शाकाहारियों का बचाव। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, वनों के सभी भौतिक और जैविक संघटकों के संरक्षण के लिए एक व्यापक कार्यक्रम बनाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षण की प्रोजेक्ट पद्धति के साथ सर्वश्रेष्ठ रूप से कौन संबंधित है हमें ये बताना है। आपके ऑप्शन है Robert Hutchings, option B B F Skinner, option C Max Rafti और ऑप्शन डी है जो जॉन ड्यूवी। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी जो है आपका वो इसमें का राइट आंसर हो जाएगा। ये जो आपको जॉन डर्वी लिखा है वो शिक्षण के प्रोजेक्ट पद्धति के दर्शन के साथ सर्वश्रेष्ठ रूप से संबंधित है।
क्योंकि इनके अनुसार ये है कि ज्ञान प्राप्ति के लिए स्वाभाविक वातावरण अधिक उपयुक्त होता है। इस विधि से पढ़ने के पढ़ने के लिए पहले कोई समस्या ली जाती है, जो प्रायः छात्रों के द्वारा ही उठाई जाएगी। हम में से जो छात्र होंगे वो ही उस समस्या को उठाएँगे और उस समस्या का हल करने के लिए उन्हीं के द्वारा योजनाएँ बनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जैव विज्ञानों में पाठ योजना को ध्यान रखते हुए मुख्य रूप से निर्देशित होनी चाहिए। पाठ्यचर्या के लक्ष्यों लक्ष्यों और अधिगम परिणाम। ऑप्शन बी है बच्चों को कार्य उपलब्ध कराने। नेक्स्ट है कक्षा के औसत बच्चों की आवश्यकताओं को पूरा करने। और नेक्स्ट है अभिभावकों को संतुष्ट करने। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पाठ्यचर्या के लक्ष्यों और अधिगम परिणाम। ये जो है ध्यान रखते हुए इनको मुख्य रूप से निर्देशित किया जाना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, विद्यार्थियों को अभिप्रेरित करने के लिए शिक्षक निर्देशन का आयोजन करता है, लेकिन निर्देशन का अपेक्षित परिणाम नहीं आ पाता है। शिक्षक के लिए सर्वश्रेष्ठ सलाह कौन सी होगी, हमें ये बताना है। विद्यार्थियों के साथ मिलकर निर्देशन की असफलता का का, असफलता के कारण का पता लगाना व उसे समझना। नेक्स्ट है विज्ञापन समन्वयक के पास नोट भेजना, जिसमें उन्हें कक्षा, कक्ष में आने के लिए कहा गया है। निर्देशन को रोकना और उसे दोबारा करना। और ऑप्शन डी है कक्षा को बताना कि निर्देशन असफल हो गया और उनसे कारण निर्धारित करना या उन्हें सहायता के लिए कहना। तो इसमें आपका ऑप्शन जो है सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस स्थिति में जो है शिक्षक शिक्षक को के निर्देशन को रोककर पुनः उसे दोबारा शुरू करें, जिससे छात्रों को सही दिशा में अभिप्रेरित किया जा सके तथा जिसके अनु, अनु उपरांत जो है उसे वही सिखाया जा सके। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, भारी बोझा उठाने वाले कुली सदैव ही अपने पास एक लंबा कपड़े का टुकड़ा रखते हैं। अपने सिर पर बोझ को पहल रखने से पहले वे इस कपड़े को गोल चकती की आकृति में लपेटकर अपने सिर पर रखकर फिर उस पर बोझ रखते हैं। ऐसा करके वो आपका ऑप्शन है बोझ बोझ का प्रणोद जो होता है उसको घटा लेते हैं, संभावित चोट से अपने सिर का बचाव कर लेते हैं। नेक्स्ट है अपने सिर से बोझ के संपर्क क्षेत्र को बढ़ा लेते हैं। और ऑप्शन डी है अपने सिर पर बोझ द्वारा लगाए गए बल को घटा लेते हैं। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, अपने सिर से बोझ के संपर्क के क्षेत्र को बढ़ा लेते हैं। क्योंकि कोई भी कुली जो है वो भार उठाते समय अपने साथ एक लंबा कपड़ा इसलिए रखता है ताकि वह कपड़े की गोल चकती बनाकर उसको सिर पर रख सके। ऐसा करने से क्या होगा कि भार और उसके सिर के बीच की जो दूरी होगी वो बढ़ जाएगी, जिससे कि भार का वजन जो होता है वो थोड़ा कम महसूस होता है, क्योंकि क्षेत्रफल बढ़ने पर जो दाब है वो घटते जाता है।
नेक्स्ट देखते हैं, सितार बजाने से पूर्व कोई सितार वादक सदैव ही सितार की डोरी के तनाव को समायोजित करता है। ये चीज़ हमने देखा भी है और उसे उचित प्रकार से झंकृत करने का प्रयास करता है। ऐसा करके सितार वादक समायोजित करता है। क्या चीज़ को समायोजित करता है हमें ये बताना है। आपके ऑप्शन है ध्वनि की तीव्रता को, सितार सितार की डोरी का तारत्व को, सितार की डोरी द्वारा विभिन्न ध्वनि की प्रबलता को और कंपन के आयाम को। तो आपका ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सितार डोरी के तनाव को। क्यों होगा? क्योंकि सितार बजाने से पूर्व जो वादक होगा वो सदैव सितार की जो डोरी होती है उसके तनाव को समायोजित करते रहता है। वह उस सितार की डोरी का तारत्व सही करता है, क्योंकि तारत्व जितना अधिक होता है आवाज़ उतनी ही मधुर आती है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, जब उच्चतर कक्षा में बच्चे शोध कार्य करते हैं तो शिक्षकों को जिस मुख्य समस्या से जूझना पड़ता है वो समस्या कौन सी है, हमें ये बताना है। पब्लिक पुस्तकालय का सहयोग प्राप्त करना, बच्चों को नकल करके विश्वकोशों और पुस्तकों से शब्दांश उतारने से रोकना एवं प्रभावी तरीके से उनका मार्गदर्शन करना। ऑप्शन सी है उपयुक्त सामग्री खोजना। ऑप्शन डी है इंटरनेट पर विद्यालय पुस्तकालय में समय का सूचीकरण करना। तो इसका ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, बच्चों को नकल करके विश्वकोशों और पुस्तकों से शब्दांश उतारने से रोकना एवं प्रभावी तरीके से उनका मार्गदर्शन करना। नेक्स्ट देखते हैं, आहार नाल का वह कौन सा भाग है जो यकृत से पित्त रस ग्रहण करके इसे इसे पित्ताशय में संग्रहित करता है। आपको कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन बी जो आपको दिया गया है अग्नाशय, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अग्नाशय जो होता है वो हल्के पीले रंग की एक बड़ी सी ग्रंथि होती है जो अमाशय के ठीक नीचे स्थित होती है। अग्नाशय यकृत से पित्त रस ग्रहण करके एक थैली में संग्रहित करते जाता है जिसे हम पित्ताशय कहते हैं। पित्त पित्त रस जो होता है वो वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस पाठ से पहले सामान्य नियम स्पष्ट किए जाते हैं और उसके बाद उदाहरण दिए जाते हैं। वो आपको बताना है कि कौन से पाठ में ऐसा किया जाता है। संज्ञानात्मक पाठ में, कौशल पाठ में, निग, निगमनात्मक पाठ में और आगमनात्मक पाठ में। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी निगमनात्मक पाठ, क्योंकि निगमनात्मक विधि से पढ़ाते समय सर्वप्रथम विषय वस्तु से संबंधित जो सामान्य नियम होते हैं उसको स्पष्ट करना होता है और उसके बाद महत्वपूर्ण उदाहरण प्रस्तुत किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उर्वरकों में उपलब्ध उपलब्ध फसलों के लिए पोषक हैं। आपको ऑप्शन दिए गए हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस और आयरन, नाइट्रोजन, सोडियम और पोटेशियम, नाइट्रोजन, पोटेशियम और आयरन, या नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। तो इसमें आपको सबसे राइट आंसर जो है वो बताना है। तो ऑप्शन डी जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। और अगर हम बात करें उर्वरक की, तो उर्वरक वे रासायनिक पदार्थ होते हैं जो विशेष पोषकों से समृद्ध होते हैं तथा पौधों की समुचित वृद्धि के लिए आवश्यक होते हैं। उर्वरक के हम कुछ और उदाहरण भी ले सकते हैं, जैसे कि urea, ammonium sulphate, super phosphate, potash, ये सब जो होते हैं वो वो जो है उर्वरकों में उपलब्ध फसलों के लिए पोषक होते हैं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी जो है नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। नेक्स्ट देखते हैं, विज्ञान में पाठ्यचर्या योजना के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो सर्वाधिक उपयुक्त है। आपके ऑप्शन है ए, यह प्रत्येक सत्र के लिए प्रत्येक कार्य इकाई का विवरण देती है। ऑप्शन बी है पूर्व अधिगम पर निर्मित करने के लिए प्रत्येक पाठ के विशिष्ट अधिगम उद्देश्यों की योजना बनाने के लिए की जाती है। ऑप्शन सी है प्रत्येक सत्र में किए जाने वाले वैज्ञानिक प्रकरणों को निर्धारित करने के लिए की जाती है। और ऑप्शन डी है वैज्ञानिक अध्ययन को दूसरे विषय क्षेत्रों के साथ जोड़ने के लिए की जाती है। तो इसमें आपको जो राइट आंसर है वो बताना है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, पूर्व अधिगम पर निर्मित करने के लिए प्रत्येक पाठ के विशिष्ट अधिगम उद्देश्य की योजना बनाने के लिए की जाती है। ये कुछ 15 क्वेश्चन थे जिसको हमने डिस्कस किया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.